Hello guys, welcome back to my youtube channel BAMS Gyan. तो आज हमको स्टार्ट करना है परीक्षा विज्ञान का नेक्स्ट टॉपिक जो कि है हमारा चतुर्विध परीक्षा। तो इसके पहले हमने देख लिया था त्रिविध परीक्षा, जिसमें हमने देखा था आप्तोपदेश, अनुमान और प्रत्यक्ष। उसके बाद हमने देखा था दर्शन आदि त्रिविध परीक्षा, जिसमें दर्शन, प्रश्न और स्पर्श परीक्षा देखी थी। ठीक है, तो अगर आपने वो वीडियो नहीं देखी तो आप हमारे चैनल पर जाके त्रिविध परीक्षा की वीडियो देख सकते हैं। तो चलिए स्टार्ट करते हैं चतुर्विध परीक्षा। ठीक, तो इसके लिए जो श्लोक दिया गया है चरक सूत्र स्थान ग्यारहवें में, वो ये है कि द्विधम एव खलु सर्वम सच्चा सच तस् चतुर्विध परीक्षाम आप्तोपदेशा प्रत्यक्षम अनुमानम युक्तिश्चा एति। फिर से बोलता हूँ मैं, द्विधम एव खलु सर्वम साचा असच तस् चतुर्विध परीक्षाम आप्तोपदेशः प्रत्यक्षम अनुमानम युक्तिश्चा इति। ठीक, अर्थात आचार्य चरक ने अन्यत्र सत व असत पदार्थों की परीक्षा के लिए निम्न चार साधनों या प्रमाणों का वर्णन किया है, जिसमें सबसे पहला है हमारा आप्तोपदेश, दूसरा है प्रत्यक्ष और तीसरा है अनुमान। ठीक है, और चौथा जो है हमारा युक्ति। तो ये युक्ति जो चौथा पॉइंट है वो, आ, वो चतुर्विध परीक्षा में ऐड हुआ है और बाकी तीन हम पढ़ लिए थे त्रिविध परीक्षा में। ठीक है, तो आज हम युक्ति परीक्षा के बारे में पढ़ेंगे। ठीक है, इसमें यह है कि पूर्वोक्त त्रिविध परीक्षा का वर्णन किया जा चुका है। तो पहले हमने त्रिविध परीक्षा का वर्णन कर दिया है त्रिविध परीक्षा की वीडियो में, तो आप जाके वहाँ से आप्तोपदेश, अनुमान और प्रत्यक्ष की वीडियो देख सकते हैं। ठीक है, तो चलिए शुरू करते हैं युक्ति। तो इसके लिए जो श्लोक दिया गया है चरक सूत्र स्थान ग्यारहवें में पच्चीसवें नंबर पर श्लोक है, वो ये है कि बुद्धि पश्यति या भावान बहु कारण योग जान युक्ति स्त्री काला सा गेया त्रिवर्ण साध्यते यया। फिर से बोलता हूँ, बुद्धि पश्यति या भावान बहु कारण योग जान युक्ति स्त्री काला सा गेया त्रिवर्ण साध्यते यथा। अर्थात अनेक कारणों के संयोग से उत्पन्न हुए अविज्ञात भावों को विज्ञात विषयों के कार्य कारण भाव के अनुसार जो बुद्धि देखती है या ज्ञान कराती है उसे युक्ति कहते हैं। ठीक है, युक्ति के द्वारा त्रैकालिक विषयों का ज्ञान होता है, भूत, भविष्य और वर्तमान, ये तीनों कालों का ज्ञान जो होता है वो युक्ति के द्वारा हो जाता है, होता है। इससे धर्म, अर्थ और काम की सिद्धि होती है। धर्म, अर्थ, काम ये त्रिवर्ग कहलाते हैं, तो ये त्रिवर्ग की सिद्धि होती है युक्ति से। ठीक है, तो युक्ति जो होती है वो अनेक कारणों के संयोग से अविज्ञात भाव हो, मतलब जो ज्ञात नहीं है, मतलब जिसे हम नहीं जानते हो, उस भावों को विज्ञात विषयों के कार्य कारण भाव के अनुसार देखती है या ज्ञान कराती है, उसे हम युक्ति कहते हैं। ठीक है, उदाहरण के तौर पर देखते हैं हम, जिस प्रकार से जल द्वारा उत्तम सिंचाई की गई, जिस प्रकार जल द्वारा उत्तम सिंचाई की गई और जोती गई भूमि में उत्तम बीज बोने से अनुकूल ऋतु के संयोग से उत्तम फसल उत्पन्न होती है। जिस प्रकार जल द्वारा उत्तम सिंचाई की गई और जोती गई भूमि में उत्तम बीज बोने से, मतलब सबसे बेस्ट अच्छा बीज बोने से या सीड बोने से अनुकूल ऋतु में, ऋतु के संयोग से उत्तम फसल उत्पन्न होती है, बेस्ट अच्छी फसल उत्पन्न होती है। उसी प्रकार छह धातुओं के संयोग से गर्भ की उत्पत्ति होती है। उसी प्रकार छह धातुओं के संयोग से मतलब पंच महाभूत और आत्मा के संयोग से गर्भ की उत्पत्ति होती है, ठीक है। जिस प्रकार मथ, मंथन और मंथान के संयोग से अग्नि की उत्पत्ति होती है, उसी प्रकार अपने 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 गुणों से युक्त चतुष्पाद के मिलने पर रोग शीघ्र ही शांत हो जाता है। तो जिस प्रकार मथ, मंथन और मंथान से अग्नि की उत्पत्ति होती है या इनके संयोग से अग्नि की उत्पत्ति होती है, उसी प्रकार अपने अपने गुणों से युक्त चतुष्पाद मतलब चिकित्सक, औषध, उपस्थाता और रोगी के मिलने पर रोग का शीघ्र शमन हो जाता है, ठीक है, या रोग का निवारण हो जाता है, ठीक। अब देखते हैं युक्ति का महत्व। युक्ति का महत्व सबसे पहला जो दिया गया है कि युक्ति अनुमान प्रमाण की अनुग्राहिका है। अनुमान ज्ञान युक्ति की अपेक्षा करता है, तो अनुमान ज्ञान करने के लिए हमें युक्ति का ज्ञान होना आवश्यक है, ठीक है। दूसरा पॉइंट है हमारा कि अनुमान ज्ञान का आधार व्याप्ति है तथा व्याप्ति ज्ञान का आधार युक्ति है। अतः युक्ति का अंतर्भाव अनुमान के अंतर्गत ही कर लेना चाहिए, ठीक है। तो युक्ति का जो अंतर्भाव होता है उसको हमें अनुमान के अंतर्गत ही कर लेना चाहिए। अगर हम अनुमान लगा रहे हैं किसी चीज़ का तो उसका मतलब ये है कि हमें युक्ति का ज्ञान है, हमें युक्ति का ज्ञान प्राप्त हो चुका है, ठीक। दूसरा लास्ट पॉइंट जो है कि वस्तुतः सत्य और असत्य पदार्थों की परीक्षा में युक्ति की अलग-अलग से महत्व, महत्ता होने के कारण उसका अलग से उल्लेख किया गया है। सत्य और असत्य पदार्थों की परीक्षा में युक्ति की जो अलग-अलग महत्ता के कारण उसका अलग से उल्लेख किया गया है, नहीं तो ये तो अनुमान में ही इंक्लूडेड या सम्मिलित हो जाता, ठीक। ये हो गया हमारा कंप्लीट युक्ति। अब नेक्स्ट वीडियो हम देखेंगे षड्विध परीक्षा, ठीक है। तब तक बने रहिए हमारे चैनल के साथ, लाइक कमेंट और सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा। अगर आपको कोई भी डाउट हो चतुर्विध परीक्षा में और त्रिविध परीक्षा में तो आप हमें अपना क्वेश्चन कमेंट बॉक्स में पूछ सकते हैं, ठीक। और जितना हो सके चैनल को और वीडियोस को शेयर करिए ताकि आ, आपके दोस्तों और मित्रों को ये वीडियो मिल जाए, ठीक है। तब तक के लिए धन्यवाद।